अस्सलाम वालेकुम hello everyone welcome to our channel this is khans khazana with fun. आज हम हाजिर हैं फिर से एक नई recipe के साथ। आज हम बनाएँगे कटहल, जिसे हम बोलते हैं JackFruit. तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा। चलिए बढ़ते हैं अपनी वीडियो की साइड। कटहल बनाने के लिए हमें चाहिए ये सारे इंग्रेडिएंट्स। तो पहले हमने लिया है एक किलो हमारा कटहल है, वन के जी हमारा JackFruit है और ये सारे हमारे पास मसाले हैं। वन टेबल स्पून हल्दी है, one tablespoon ginger garlic paste है, वन टेबल स्पून मेरे पास सॉल्ट है, वन टेबल स्पून धनिया पाउडर है, one and half tablespoon पीली मिर्च पाउडर है। वन के जी मेरे पास कटहल है, तीन प्याज हैं, मीडियम साइज़ की अनियन है ये, एंड सिक्स और सेवन मेरे पास ग्रीन चिल्ली है। आप चाहें तो कम बढ़ती भी कर सकते हैं एज इट इज़. और मेरे पास हाफ टेबल स्पून ये दाने की मेथी है। तो गाइस चलिए अब हम इसे कट करते हैं। पहले ये मैंने कट कर लिया है, मेरा कटहल है, मैंने इसको हाथ पे ऑयल लगाकर कट किया है। दूसरी साइड हमने अपनी अनियन को फाइनली चॉप किया है और हमने अपनी हरी मिर्चों को बारीक बारीक हमने लंबे शेप में कट किया है इसको। एक में से दो पीस किए हैं इसके। फ्राई पैन लेंगे, उसमें ऑयल डालेंगे, ऑयल को हल्का सा गर्म करेंगे। टू टेबल स्पून ऑयल है ये, हल्का सा गर्म करेंगे। देन इसमें ऐड करेंगे हम अनियन। अनियन को हल्का सा हम सौटे करेंगे। ये हमारी अनियन सौटे हो रही है, हल्की सी सॉफ्ट हो गई है। अब ऐड कर देंगे अपना कटहल जो हमने बारीक बारीक कट किया था, और हरी मिर्ची ऐड कर देंगे और तीनों को अच्छे से हम फ्राई करेंगे। दो से तीन मिनट तक हम इनको फ्राई करेंगे। तीन चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और फ्राई करेंगे इसे। कटहल जो नहीं खाते हैं, अगर वो ऐसे बनाएँगे तो डेफिनेटली जो नहीं खाते हैं वो भी खाना स्टार्ट कर देंगे, बिकॉज़ ये recipe सीरियसली बहुत अच्छी बनती है और इसका टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट आता है। कटहल की हम काफ़ी सारी डिशेस बनाते हैं, कटहल के हम कबाब भी बनाते हैं। अगर गाइस आप लोगों को recipe जाननी है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, इंशाल्लाह मैं जल्दी उसको शेयर करूँगी। तो अब हमने इसको एक प्लेट में निकाल लिया है दो से तीन मिनट फ्राई करने के बाद, और उसी ऑयल में हम ऐड करेंगे अपने दाने की मेथी जो हमने हाफ टेबल स्पून ली थी, उसको हल्का सा गोल्डन करेंगे।
मीडियम हमारी फ्लेम मीडियम है, ज़्यादा हाई नहीं रखनी है, ना ज़्यादा लो करनी है हमें, और इसको हल्का सा गोल्डन कलर लेकर आना है। ये हल्की सी गोल्डन हो रही है, तभी हम इसमें ऐड कर देंगे अपना, ज़्यादा जलाना नहीं है, नहीं तो इसका कड़वा कड़वा फ्लेवर आता है। तभी ऐड करेंगे अपना जिंजर गार्लिक पेस्ट, उसको हल्का सा भूनेंगे, देन ऐड कर देंगे जो हमने प्लेट में सारे मसाले निकाले थे अपने, वो सब डाल के थोड़ा सा पानी डाल के इसमें अच्छे से इसको भूनेंगे, क्योंकि मसालों का कच्चापन निकलना बहुत ज़रूरी होता है, अदरवाइज़ खाने में बिल्कुल अच्छा नहीं लगता वो। तो इसको अच्छे से पकाएंगे कि अच्छा सा भुन रहा है मेरा, हल्का सा ऑयल ऊपर आने लगेगा तो ये भुन जाएगा। ये मसाला तले पे टच होने लगता है तभी भी वो भुनने के लिए आ जाता है। दूसरी साइड हम अपने बनाएंगे पूरी। तो गाइस देख सकते हैं आप मेरी पूरी को, हमने इसी के साथ इसको सर्व किया है। पूरी से ये कटहल की सब्ज़ी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप लोग भी अगर बनाएं तो ज़रूर ट्राई करिएगा, अदरवाइज़ कैसे भी खा सकते हैं इसको। तो गाइस अच्छे से भुनता हुआ दिख रहा है आपको, ऑयल ऊपर आ रहा है हमारा। इसी में हम ऐड कर देंगे अपना कटहल और प्याज, हरी मिर्च जो हमने फ्राई करके एक साइड रखी थी प्लेट में, अब वो इसमें डाल के इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे, ताकि जो हमारी वेजीज है उसमें मसाला हमारा अच्छे से सेट हो जाए। देन हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे इसको सब्जी को गलाने के लिए, और इसको लिड कवर कर देंगे। 10 से 12 मिनट के लिए लिड कवर करेंगे और बीच बीच में चेक करते रहेंगे कटहल हमारा गला है या नहीं। तो गाइस मिलते हैं 10 मिनट बाद। ये देखिए कितना सारा पानी है अभी भी इसमें, मैंने बीच बीच में चेक किया है। मैं फिर से इसे कवर कर दूंगी। फ्लेम हमारा मीडियम है। ये देखिए गाइस ये रेडी हो चुका है। अच्छे से देखिए कटहल ने तेल छोड़ दिया है, तो मतलब जब तेल छूटता है समझ लीजिए हमारी डिश तैयार हो रही है। इसी के साथ हमारा कटहल होता है तैयार। अब आप कर सकते हैं इसको डिश आउट। तो guys thank you so much for watching our video.
अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब तो ज़रूर करेंगे आप। और प्लीज़ गाइस फुल वीडियो देखिए, एक भी स्टेप मिस नहीं करिए, अदरवाइज़ टेस्ट बिल्कुल डिफरेंट हो जाएगा। सेम मेथड से बनाइए, इंशाअल्लाह ताला बहुत डिलीशियस आपकी डिश बनकर आएगी। और मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ ट्राई करने के बाद कि आपकी डिश कैसी बनी है। फिर मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप अपना ख्याल रखें, अपना घर वालों का ख्याल रखें और वेट करें मेरी नेक्स्ट वीडियो का। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।